हेलो एवरीवन, मैं हूँ शमा और आप देख रहे हैं मेरा channel Simple Beauty And Lifestyle In Hindi. तो इस तरह के अक्सर कढ़ाई के जो लिड होते हैं उनके ऊपर की हैंडल टूट जाती है, निकल जाती है। तो एक छोटी सी टिप बता रही हूँ, I hope कि आपको पसंद आएगी और आप इसका यूज़ करेंगे। तो ये दो किलो का जो तेल वाला गैलन आता है ना, इस तरह का बॉटल, इसमें इस तरह की एक मजबूत हैंडल लगी होती है। आपने कभी गौर से देखा होगा। तो ये एक काफ़ी मजबूत हैंडल होती है। इसको हम इस तरह से कैंची से कट करके निकाल लेंगे। जैसे ही कैंची से कट करेंगे तो ये सारी प्लास्टिक जो इसमें बॉटल की होती है ट्रांसपेरेंट वाली, वो अलग हो जाएगी। तो ये देखिए, ये मैंने निकाल दिया और ये एक हैंडल आपको साबुत मिल जाता है इस तरीके से। यहाँ पे रॉन्ग साइड में हम एक छोटा सा होल करेंगे। इसमें होल बहुत बड़ा नहीं करना है, तो एक मार्किंग कर लिया और किसी भी गोल्ड टूल से आप होल कर लीजिए। ये एक पुराना मेरे पास नट बोल्ट पड़ा हुआ है, तो इस तरह का मार्केट में आप दो चार रुपए का ले सकते हैं। अगर पुराना हो तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे अंदर की तरफ मैं बिठा रही हूँ। पहले ये लंबा वाला जो स्क्रू होता है इसको हम बिठा लेंगे और उसके बाद से स्क्रू को बिठाने के बाद हम इसके अंदर ऐसे इसको फिट करेंगे। पीछे की साइड में आकर के हम इसका जो दूसरा वाला पार्ट है जिससे ये कनेक्ट होता है उसको हम कनेक्ट कर देंगे। तो पूरा प्रॉपर हम लास्ट तक इसको सेट करेंगे और ये हमारा एक हैंडल बन के रेडी हुआ है। तो किसी भी कढ़ाई या पैन का अगर ढक्कन में से इस तरह का हैंडल निकल गया है तो आप ये वाला तरीका यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पुरानी टी शर्ट ली है जिसमें बहुत सारे होल हैं, तो मैं इनका यूज़ कर रही हूँ। और ये होजरी वाली टी शर्ट है, तो होजरी के कपड़े की टी शर्ट ले लीजिए आप। और इनको इस तरह से कटिंग कर लेंगे, सारी स्लीव अलग कर लेंगे। ऐसे दोनों स्लीव अलग कर ली मैंने। अभी क्या करना है, ऊपर से गले का जो मोटा वाला पार्ट होता है, पट्टी लगी होती है, उसको अलग कर देंगे। ऐसे हो गया। अब बीचों बीच से मैंने इसको फोल्ड कर दिया। ये एक मीडियम साइज़ की टी शर्ट है, तो इसी हिसाब से आप लीजिएगा। और बीच बीच से एक कटिंग मैंने कर दी इस पर। अब हम ऊपर से करीब तीन इंच छोड़ते हुए इसकी पतली पतली पट्टियाँ ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए, ऊपर से ध्यान दीजिएगा, मैंने तीन इंच करीबन छोड़ा है। डबल करने के बाद तीन इंच नाप लीजिए और निशान लगा लीजिए इस तरह। तो सभी को मैंने ऐसे कटिंग कर लिया है और अब पट्टियों को पकड़ के हल्के हाथ से ऊपर एक हाथ रखते हुए ऐसे खींचेंगे ताकि ये निकल ना जाए। और यहाँ पे वाइपर ले लिया मैंने, ये अलग पोछा वाला वाइपर है मेरा, तो इसका हैंडल मैं निकाल दे रही हूँ। अब जहाँ से ऊपर हमने एक होल बनाया था उसमें हम ऐसे डालेंगे आप चाहो तो पहले पानी में निचोड़ करके इसको फिर पहनाइए या फिर डायरेक्ट आप पहना दीजिए। थोड़ा सा मैं इसको सेट कर ले रही हूँ। तो ये सेट होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए मेरा टब छोटा है, आप चाहो तो डायरेक्ट टैप के नीचे इसको डाल करके निचोड़ सकते हैं। मेरा टब थोड़ा छोटा है तो थोड़ा सा एडजस्ट करके मैं इसमें पानी को ले रही हूँ। ये क्विक पाँच मिनट में बन के ये मॉप तैयार हो गया है। बहुत इजीली आप आराम से घर पे इसको बना सकते हैं। कोई सिलाई नहीं करनी है इसमें, कुछ भी अलग से यूज़ नहीं करना है। पुराने वाइपर और पुरानी टी शर्ट से इसको बना डालिए। लॉकडाउन का समय चल रहा है तो मे बी मेड नहीं आती होगी, तो एक इजी पोछा बना के आप घर में जो मेंस हैं उनको भी दे सकते हैं या बड़ी से बड़ी जगह में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बिना सिलाई मशीन के एक और हैक बता रही हूँ मैं टी शर्ट का। तो एक मैंने ले लिया है यहाँ पे टी शर्ट, होजरी की ये भी है, तो कोई भी आप ले सकते हो यहाँ पे। और मार्कर ले लीजिए जिससे मार्क करने में आसानी हो। तो ये ले लिया मैंने, थोड़ा सा सेट कर लिया है। अभी यहाँ पे स्लीव्स के बगल से हम निशान लगाएंगे और एक वी शेप में बना मैंने बनाया है। अभी मैं कटिंग करूँगी तो आपको समझ में आ जाएगा। तो नीचे बाजू से हम इसको कट करना स्टार्ट करेंगे। दोनों साइड कट कर दिया, ऊपर से वी शेप देंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ये देखिए कुछ इस तरीके से रेडी हुआ है। यहाँ से आप तीन इंच करीबन छोड़ दीजिए और निशान लगा लीजिए, अंदाज से भी आप लगा सकते हैं। और एक लाइन खींच लीजिए। लाइन खींचने के बाद जो तीन इंच का मार्जिन हमने दिया है उसके नीचे से हम कटिंग करेंगे। तो इस तरह से पतला पतला हमें कट कर लेना है पूरे टी शर्ट में, और दोनों पार्ट में कट कर रहे हैं, आगे और पीछे दोनों साइड में ऐसे कट कर लीजिए। यहाँ पे आगे और दोनों पार्ट्स में मैंने कंप्लीट कर ली है कटिंग को। अब हाथ हल्का सा लगाते हुए दोनों पार्ट्स की पट्टियों को ऐसे खींचना है। ये देखिए हल्का हल्का हाथ से खींचेंगे तो ये थोड़ा स्ट्रेच हो जाएगा और थोड़ी पट्टियाँ लेंथ में बड़ी हो जाएंगी। तो ऐसे कर लीजिए दोनों साइड में। अब आगे और पीछे दोनों मिलाते हुए दोनों पार्ट्स में नॉट लगाएंगे। तो ऐसे पकड़ लीजिए आगे और पीछे की पट्टियों को और दो दो नॉट या तीन नॉट आप जितनी भी चाहे उतनी लगा लीजिए। इस तरीके से लगाते जाइए। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए बिना सिलाई मशीन के मैंने इसको नीचे से लॉक कर दिया है। ये इस तरह से लॉक हो जाएगा, यहाँ से हमारी हैंडल हो जाएगी। और एक बहुत ही इजी तरीके से आप एक कैरी बैग फैब्रिक का बना सकते हैं एक पुराने टी शर्ट से, और बाज़ार में इजीली आप इसको ले जा सकते हैं। और ये दिखने में भी अच्छा लगेगा अगर आप अच्छी कोई टी शर्ट का यूज़ कर रहे हैं, डिज़ाइनर कोई टी शर्ट का यूज़ कर रहे हैं, तो बिना सिलाई मशीन के ये आइडिया आप यूज़ कर सकते हैं।
यहाँ पे एक पुराना दुपट्टा मैंने लिया है और दुपट्टा जो है कॉटन का लिया है और मैंने अपना ब्लैंकेट जो है इसको इस तरह से सिलेंडर फॉर्म में जो है फोल्ड करा है। ये उनके लिए है जो हॉस्टल में रहते हैं या घर पे कवर नहीं बना सकते हैं, सर्दियाँ चली गई हैं और परेशानी हो रही है कि किस तरीके से अपना ब्लैंकेट पैक करके रखें। तो उनके लिए एक बहुत इजी तरीका है कि इस तरीके से एक दुपट्टे में आप कॉटन का दुपट्टा लीजिएगा जिसका कलर जो है फेड ना हो, लाइट कलर ले लीजिएगा ऐसा कुछ, और दोनों साइड में इस तरह से सिलेंडर फॉर्म में ब्लैंकेट को लगाते हुए आप इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं और ऊपर से दो छोटे-छोटे रिबन से, फीते से या जो भी आपके पास है उससे आप टाई कर सकते हैं। इधर भी टाई कर दिया मैंने। अब इनका यूज़ आप इजीली कहीं पे भी आप इसको कहीं पे भी साइड में रख सकते हैं, ट्रंक में रख सकते हैं, अलमारी में, और ये इस तरह से खड़ा भी हो जाएगा और चाहो तो आप लिटा के रख सकते हैं। तो जगह कम है तो उसमें भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से, और ब्लैंकेट डस्ट से तो बचेगा ही, कवर रहेगा आपका ब्लैंकेट।
इस तरह के पैकेट्स जो है हमारे घरों में आते हैं, जिनमें चावल, आटा, दाल करके आता है और बहुत सारी चीज़ें हैं। काफ़ी ज़्यादा मज़बूत होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, हम इनका काफ़ी यूज़ कर सकते हैं। इस पर हैंडल भी लगे होते हैं। तो क्या होता है कि यहाँ से हम कटिंग करके निकाल देते हैं, बाद में इसका हैंडल ख़राब हो जाता है और पैकेट जो है फेंकने लायक हो जाता है। तो इनको खोलने का तरीका बहुत ही सिंपल है, जो अक्सर जल्दीबाजी में हम यूज़ नहीं करते हैं। तो देखा होगा आपने इस तरह की सिल्वर कलर की इसमें एक फ़ाइल लगी होती है इस तरह की, और उसी पे ये सिलाई होती है। एक बस यहाँ पे एक नॉट होती है जिसको बहुत ही ध्यान से आपको बस ओपन कर देना। ये देखिए मैंने नॉट ओपन कर दिया। अब एक पीछे की तरफ धागा निकलेगा, एक आगे की तरफ धागा निकलेगा। आप देख सकते हो दो साइड में धागा है। बस पहला वाला पकड़िए और दूसरा वाला पकड़िए पीछे से। एक एक करके मैं दिखा रही हूँ, ऐसे खोलते जाइए। ये यहाँ तक खुल गया और ये निकल गया। अब ये पीछे वाला भी इसी तरह से खोल दीजिए, ये निकल गया। यहाँ पे डबल सिलाई है तो सेम मेथड से मैं दूसरी वाली भी नॉट खोल रही हूँ। ये देखिए ऐसे, बस इसको खोल लीजिए। दो धागे आपके हाथ में आएँगे, आगे वाला पहले खींच दीजिए ऐसे, ये खुल गया और पीछे वाला ऐसे ही निकल आएगा। तो ये देखिए ये जो प्लास्टिक इस पे लगी हुई थी धागे के साथ निकल आई है और मेरा जो बैग था ये वो बिल्कुल फ्रेश निकल आया है, कहीं से कट नहीं पड़ा, कहीं से कुछ नहीं हुआ। कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट टाइम आप इसी तरह से खोलिएगा। आई होप आपको ये हैक पसंद आया होगा। कौन सा हैक पसंद आया कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती तो please like, subscribe, share and comment ज़रूर करिएगा। बाय।